Hello बच्चों, let's read this question and the question says that the lens A produces a magnification of minus 0.6 whereas lens B produces a magnification of plus 0.6. Part A, what is the nature of lens A? Part B, what is the nature of lens B? तो आइए बच्चों अब इस क्वेश्चन को हम यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमसे ये कहा गया है कि एक लेंस है जो कि magnification lens ए जो है वो magnification प्रोड्यूस करता है माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स और lens B जो है वो magnification प्रोड्यूस करता है प्लस ज़ीरो पॉइंट सिक्स। तो यहाँ पर पार्ट ए में हमें बताना है कि नेचर lens A का क्या है और पार्ट बी में बताना है कि नेचर lens B का क्या है। तो इस क्वेश्चन में जो बच्चों हम की कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे, की कॉन्सेप्ट वो हम यूज़ करेंगे nature of lens, nature of lens. तो बच्चों जैसा कि हमें यहाँ पर पार्ट ए में पूछा गया है कि नेचर lens A का क्या है, तो lens A का जो हमारे पास magnification गिवन है यहाँ पर magnification को हम एम से डिनोट करते हैं और यहाँ पर ये lens A का है तो ये हमारे पास क्या है माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स। अब बच्चों माइनस का मतलब यहाँ पर ये है कि जो हमारी इमेज है वो रियल है, इन्वर्टेड है और डिमिनिश्ड है, और डिमिनिश्ड है, डिमिनिश्ड। बच्चों माइनस साइन का मतलब यहाँ पर ये होता है कि जो हमारी इमेज बनी है वो रियल है, इन्वर्टेड है और क्योंकि वो 0.6 है मतलब कि 1 से भी छोटा है तो इसलिए ये इमेज डिमिनिश्ड है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो रियल इन्वर्ट, हम जानते हैं कि जो रियल इमेजेस होती हैं वो कभी भी कॉन्केव लेंस से नहीं बनती, तो ये जो लेंस होगा हमारा, ये जो लेंस है हमारा वो कॉन्वेक्स लेंस है। Lens A हमारा कॉन्वेक्स लेंस है, जो ए लेंस है हमारा वो कॉन्वेक्स लेंस है। आइए अब हम बात करते हैं यहाँ पर पार्ट बी की। तो पार्ट बी में हमसे पूछा गया है यहाँ पर कि what is the nature of lens B. तो बच्चों magnification जो हमें lens B का गिवन है यहाँ पर वो गिवन है प्लस ज़ीरो पॉइंट सिक्स। तो बच्चों लेंस हमारे यहाँ पर magnification प्लस में गिवन है तो इसका मतलब जो हमारा, हमारी इमेज है वो वर्चुअल है और इरेक्ट है और ये जो है वो डिमिनिश्ड है। डिमिनिश्ड बच्चों इसलिए है because ये 0.6 है, 1 से भी छोटी है इसलिए डिमिनिश्ड है। और बच्चों हम जानते हैं कि जब वर्चुअल और इरेक्ट इमेज हमारे पास कॉन्वेक्स लेंस में बनती है तो वो मैग्नीफाइड होती है, बट यहाँ पर जो इमेज है वो डिमिनिश्ड है, वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश्ड। तो वर्चुअल और डिमिनिश्ड इमेज केवल हमारे पास कॉन्केव लेंस ही बनाता है। तो इस lens B जो है हमारा वो कॉन्केव लेंस है, कॉन्केव लेंस ये है हमारा B, lens B, lens B हमारा कॉन्केव लेंस है और lens A हमारा कॉन्वेक्स लेंस है। I hope you understood it well. Best of luck.